Whatsapp backup kaise lete hain, Whatsapp backup को restore करके डिलीट हुई Whatsapp chat, photos, videos को वापस कैसे लाते हैं, कॉल हिस्ट्री को वापस कैसे लाते हैं, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। सबसे पहले हम सीखेंगे Whatsapp में backup kaise lete hain। तो Whatsapp में backup लेने के लिए आपको ऊपर में थ्री डॉट पर क्लिक करना है, यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक करना है, यहाँ चैट्स पर क्लिक करना है। अब यहाँ नीचे आना है, यहाँ पर आपको chat backup पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे chat backup, इसकी सेटिंग यहाँ पर आपको दिखाई देगी। अब सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा गूगल अकाउंट, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपके मोबाइल में जितनी भी जीमेल आईडी आपने लॉगिन की है वो सभी जीमेल आईडी आपको यहाँ पर दिखाई देगी। तो इनमें से कोई एक जीमेल आईडी आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ से आपको बैक आ जाना है। ठीक है, यहाँ पर मैंने एक जीमेल आईडी सिलेक्ट कर ली। अब नीचे में आपको एक ऑप्शन मिलेगा backup टू गूगल ड्राइव, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर ये नेवर पर सेट है या ओनली पर सेट है या वीकली या मंथली पर सेट है तो आपको इसे हटाकर डेली पर सेट कर देना है। डेली पर मैंने सेट कर दिया, यहां पर हमने गूगल अकाउंट भी सेट कर दिया और यहां पर backup को हमने डेली पर सेट कर दिया। अब दोस्तों क्या होगा, डेली हम जो भी Whatsapp पर chat करेंगे, फोटो वीडियोस को सेंड करेंगे, रिसीव करेंगे, उसका backup गूगल अकाउंट में डेली अपलोड होता रहेगा, ऑटोमेटिक अपलोड होगा, हमें कुछ नहीं करना है। सिर्फ एक बार यहां पर हमको सेटिंग करना है, इसके बाद डेली हमारा backup हमारे जीमेल अकाउंट में सेव होता रहेगा। और गलती से अगर हमारी chat डिलीट होती है या हमारा Whatsapp ही डिलीट हो जाता है या हमारा फोन चोरी हो जाता है या हम एक नया फोन लेते हैं तो इस जीमेल आईडी की मदद से हम backup को restore करके हमारी डिलीट हुई सभी चैट्स, फोटोज, वीडियोस और कॉल हिस्ट्री को वापस ला सकते हैं। दो सेटिंग हमने कर ली। अब नीचे में आपको दो सेटिंग और मिलेगी, इंक्लूड वीडियोस, आपको इसे भी ऑन कर लेना है, backup यूजिंग सेलुलर, आपको इसे भी ऑन कर लेना है। ये दोनों ही सेटिंग ऑन करना है। आखिरी में भी आपको एक सेटिंग मिलेगी, आपको इसे ऑफ ही रहने देना है। ये सारी सेटिंग करने के बाद आपको ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा backup, इस पर आपको क्लिक करना है। Backup पर क्लिक करने के बाद दोस्तों क्या होगा, हमारा जो backup है हमारी जीमेल आईडी के अंदर अपलोड होगा गूगल ड्राइव के अंदर। यहां पर आप देख सकते हैं। अगर आपके Whatsapp में बहुत ज्यादा डेटा है वन जीबी टू जीबी का, तो यहां पर टाइम लगेगा, अगर कम है तो ये फौरन हो जाएगा। और ये प्रोसेस आपको सिर्फ एक ही बार करना है। इसके बाद डेली Whatsapp ऑटोमेटिक आपका जो backup है गूगल ड्राइव में अपलोड करता रहेगा। ठीक है, हमने backup ले लिया है, अब बैक आ जाते हैं। हमारा backup हो गया है गूगल ड्राइव के अंदर। अब गूगल ड्राइव के अंदर कहां पर backup सेव हुआ है वो भी मैं आपको बता देता हूं। आपको गूगल ड्राइव को ओपन करना है। ये वाला ऐप सभी मोबाइल में आपको देखने के लिए मिल जाएगा, इसे कहते हैं गूगल ड्राइव। इसे आपको ओपन करना है।
ओपन करने के बाद ऊपर में आपको जीमेल आईडी दिखाई देगी। आपको यहाँ पर वो वाली जीमेल आईडी सिलेक्ट करना है जो आपने whatsapp के अंदर सिलेक्ट की है backup अपलोड करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने वही वाली जीमेल आईडी सिलेक्ट कर रखी है। इसके बाद यहाँ पर आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बैकअप्स, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर कुछ टाइम पेज लोड होगा और आप यहाँ पर देखेंगे हमारी whatsapp की backup फाइल यहाँ पर अपलोड हो गई है। टाइमिंग भी आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ से बैक आ जाते हैं। अब हमने backup तो ले लिया है, अब backup को restore कैसे करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। यहां पर मैं whatsapp को ओपन करता हूं तो आप देखेंगे यहां पर whatsapp में मैंने chat कर रखी है, यहाँ पर whatsapp में फोटो वीडियो भी है और यहाँ पर आप देखेंगे ये कॉल हिस्ट्री है। ठीक है, अब मान लीजिए गलती से आपकी कोई chat डिलीट हो जाती है या फिर कोई फोटो वीडियो whatsapp से डिलीट हो जाता है या कॉल हिस्ट्री डिलीट हो जाती है या whatsapp ही डिलीट हो जाता है या आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या फिर आप फ़ोन बेच देते हैं, नया फ़ोन खरीदते हैं, तो फिर आप backup को restore कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। तो यहां पर मैंने आपको सब कुछ दिखा दिया, सारी chat देख लीजिए। अब मैं यहां पर whatsapp को लाइव डिलीट करूंगा। आप देख लीजिए यहाँ पर मैंने लॉन्ग प्रेस किया, डिलीट पर क्लिक किया, यहाँ पर अनइंस्टॉल, whatsapp डिलीट हो गया। ठीक है, मेरे फोन से whatsapp को मैंने डिलीट कर दिया, सारी chat मेरी डिलीट हो गई है। ठीक है, अब हम restore कैसे करेंगे हमारे whatsapp को, backup को वापस कैसे लाएंगे? तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपने कोई नया फोन खरीदा है तो उसके अंदर आपको अपनी जीमेल आईडी लॉगिन करना है जिसके अंदर आपने whatsapp का backup लिया था। ठीक है, तो यहां पर हम whatsapp को डाउनलोड करेंगे। जीमेल आईडी तो पहले से मेरे फोन में लॉगिन ही है। अब यहां पर मैंने प्ले स्टोर को ओपन किया, अब मैं यहां पर whatsapp को डाउनलोड कर लेता हूं। whatsapp डाउनलोड हो रहा है, whatsapp डाउनलोड हो गया, मैं इसे ओपन कर लेता हूं। अब यहां पर हमें whatsapp को लॉगिन करना है और यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है तो ही आपकी chat वापस आएगी। यहां से आपको वीडियो को स्किप नहीं करना है, थोड़ा सा भी स्किप नहीं करना है। अब यहां पर आपको एरो पर क्लिक करना है, इसके बाद एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है, इसके बाद परमिशन को अलाउ करना है। अब यहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर ऐड कर देना है। मोबाइल नंबर ऐड करने के बाद यहां पर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी whatsapp ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा या अगर डिटेक्ट नहीं करता है तो आपको ओटीपी इंटर करना होगा। इसके बाद यहां पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है, यहां पर परमिशन को अलाउ करना है, परमिशन को अलाउ करना है। यहां पर आपको फटाफट क्लिक नहीं करना है क्योंकि यहां पर अगर आप एक गलती कर देंगे तो आपका backup आपको वापस नहीं मिलेगा। यहां पर अलाउ करना है। अब यहां पर इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा, लुकिंग फॉर backup. अब यहां पर आप देखेंगे restore backup. अब यहां पर आपकी जीमेल आईडी दिखाई देगी जिसके अंदर आपने backup लिया था। अगर नहीं दिखाई देती है तो हम यहां पर सिलेक्ट कर सकते हैं। कितने एमबी का आपका backup है वो साइज भी आपको यहां पर दिखाई देगी। नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, restore और स्किप। तो यहां पर आपको गलती से भी स्किप पर क्लिक नहीं करना है, यहां पर आपको restore पर क्लिक करना है। restore पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहां पर ईमेल आईडी तो पहले से मेरी सिलेक्ट है, मेरे फोन में लॉगिन है, तो यहां पर उसने whatsapp ने यानी कि whatsapp ने ईमेल आईडी सिलेक्ट करने का ऑप्शन मुझे नहीं दिया है। अगर आपकी ईमेल आईडी सिलेक्ट नहीं होगी पहले से तो आपको ईमेल आईडी सिलेक्ट करना होगी। जिस ईमेल आईडी के अंदर आपने backup लिया है वही वाली ईमेल आईडी आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको backup को restore कर लेना है जिस तरह से मैंने आपको बताया। backup बहुत ज़्यादा होगा तो यहाँ पर टाइम लगेगा, कम होगा तो फौरन backup restore हो जाएगा और आपको यहाँ पर नेक्स्ट का बटन मिलेगा। तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, आपकी प्रोफाइल आ जाएगी, नाम वगैरह यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं तो, नहीं तो नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है, whatsapp इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पर आप देखेंगे हमारी जितनी भी chat है वो restore हो जाएगी, वापस आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी chat वापस आ गई है। अगर आपके whatsapp में अगर मीडिया फाइल ज़्यादा होगी तो यहाँ पर मीडिया फाइल restore होगी, आपको उसे पूरी तरह से restore होने देना है। यहाँ पर आप देख लीजिए जो chat मैंने आपको दिखाया था सारी वापस आ गई है। यहाँ पर फोटो वीडियो भी वापस आ गए हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। कॉल हिस्ट्री भी वापस आ गई है। whatsapp को मैंने डिलीट कर दिया था फिर भी मेरी सारी chat वापस आ गई क्योंकि हमने whatsapp का backup लिया था और backup को restore कैसे करते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया। तो जब भी आपकी गलती से कोई chat डिलीट होती है या whatsapp भी डिलीट हो जाता है या आप फ़ोन को चेंज करते हैं तो इस तरह से आप backup लेने के बाद आप अपने backup को restore करके अपनी सारी chat को वापस ला सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।